हेलो फ्रेंड्स, तो त्योहारों का मौसम शुरू हो गया है। आज मैं लेके आई हूँ आप लोगों के लिए paneer malpua ki recipe. फ्रेंड्स, ये बहुत इजी है और बहुत टेस्टी है। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले हम बनाएंगे चाशनी। इसके लिए एक पैन में हम लेंगे डेढ़ कप चीनी और एक कप पानी। फ्रेंड्स, रेशियो यही रखिएगा, अगर आप ज़्यादा क्वांटिटी बनाएंगे तो आप रेशियो इसके अकॉर्डिंग ऊपर नीचे कर लीजिएगा। अब चीनी को हम पानी में धीरे-धीरे घोलेंगे। और फ्रेंड्स, एक तरफ मैंने गर्म पानी में थोड़ी से केसर को भिगो के रखा है, तो अब इसमें हम केसर का पानी दो चम्मच डालेंगे। देखिए फ्रेंड्स, चाशनी में उबाल आ रहा है। फ्रेंड्स, हमको इसको इतना नहीं पकाना है कि ये एक तार वाली चाशनी बन जाए, सिर्फ इतना पकाना है कि पानी चीनी आपस में घुल के अच्छे से पक जाए। और अब हम इसमें डालेंगे आधा चम्मच इलायची का पाउडर। अगर आपके पास केवड़ा एसेंस है या केवड़ा वाटर है, आप वो भी डाल सकते हैं। और अब यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, हमारी चाशनी बनके तैयार हो चुकी है। अब हम चाशनी को एक तरफ किनारे रख देंगे। और अब हम चलते हैं malpua बनाने की तरफ। अब हम लेंगे 100 ग्राम पनीर। अब हम पनीर के छोटे-छोटे टुकड़े करके मिक्सर जार में डाल देंगे। छोटे टुकड़े करने से इसको पीसने में थोड़ा आसानी रहेगी। और अब हम यहाँ पर पनीर को मिक्सी में पीस लेंगे। और देखिए, ये ऐसे हमने पीस लिया है। यहाँ पर 100 ग्राम पनीर के लिए लेंगे हम एक कप दूध, पर हम यहाँ पर पूरा दूध एक बार में यूज़ नहीं करेंगे। आधा दूध मिक्सी में डाल करके इसको एक बार हम दोबारा पीसेंगे। और यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, पनीर और दूध का एक बैटर तैयार हो गया है। इसे हम एक बोल में निकाल लेंगे। और अब हम इसमें डालेंगे एक चौथाई कप गेहूं का आटा। अब हम इसमें डालेंगे एक बड़ा चम्मच कॉर्नफ्लावर और आधा कप हम इसमें डालेंगे ऑल पर्पस फ्लावर यानी कि मैदा। इसके बाद हम इसमें डालेंगे दो चम्मच केसर का पानी, सेफ्रॉन वाटर जो हमने बना के रखा था। और इस बैटर को अब हम अच्छे से मिक्स करेंगे। और अब हमारे पास जो आधा कप दूध बचा हुआ था, इसमें थोड़ा-थोड़ा डाल के हम इसको फेंटेंगे। और अगर आपको इसकी कंसिस्टेंसी थोड़ी थिक लग रही हो तो एक चौथाई कप दूध इसमें आप और डाल सकते हैं। इसको यहाँ पे हमने अच्छे से फेंट लिया है। अब हम इसको 15 मिनट के लिए ढक के छोड़ देंगे। 15 मिनट के बाद हम एक दो बार इसको और फेंटेंगे। और अब इसकी कंसिस्टेंसी देखिए, अब हम यहाँ पर एक पैन लेंगे, उसमें ऑयल डालेंगे और ऑयल को हम अच्छे से गर्म करेंगे और उसमें हम डालेंगे malpua का जो बैटर हमने बना रखा है, थोड़ा-थोड़ा करके उसमें डालेंगे। इसको फैलाने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, ये अपने आप तेल में जा कर के खुद ही फैल जाता है। और यहाँ पर हम आँच हमेशा एक बार ही हम ऑयल को हीट करेंगे, उसके बाद जो आँच है उसको हम मीडियम से लो पर ही रखेंगे। और ये देखिए थोड़ा-थोड़ा ऑयल मैं malpua के ऊपर ऐसे स्पून से डाल रही हूँ। ये एक तरफ से हो गया है, अब इसको हम पलट के दूसरी तरफ से भी पकाएंगे। और देखिए इसको थोड़ा सा गोल्डन लाल में ही सेकते हैं। और ये देखिए अब हम इसका ऑयल निकाल देंगे। ऐसे स्पून से दबा दबा के इसको निकालेंगे तो इसका जो एक्स्ट्रा ऑयल है वो निकल जाएगा। अब हम इसमें जो बाकी बचा हुआ बैटर है वो डालेंगे। और जो malpua हमने अभी फ्राई करके निकाला है उसे हम जो हमने चाशनी बनाई थी उसमें 10 से 15 मिनट के लिए हम डुबो देंगे। चाशनी में डूबे रहने से जो मालपुए होते हैं उसके अंदर चाशनी का मीठापन चला जाता है। और ये देखिए मैंने ये वाले भी निकाल दिए हैं और मैं सारे के सारे मालपुओं को चाशनी में डुबो दूंगी। और ये देखिए यहाँ पे मैंने ये वाले भी चाशनी में डुबो दिए हैं। तो फ्रेंड्स अब ये देखिए हमारे पनीर का malpua बनके तैयार है। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। Thank you friends, bye.